पिछोर में व्यापारी संग ने किया रोड पर चक्का जाम पिछोर में पिछले एक महिने से लगातार दुकानों में हो रही है चोरियां जिसको लेकर के व्यापारी संग ने कई बार थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई थी लेकिन पुलिस प्रशासर ने कोई कारिवाही नहीं की आज फिर बीती रात एक किराना व्यापारी की दुकान में चोरी हुई है जिसको लेकर कि व्यापारी संग ने थाने में कारिवाही की मांग को लेकर की ग्यापन दिया और कॉलिज चौराहे पर चक्का जाम किया गिरफतारी की जाएगी और रातरी गश्ट भी बढ़ा दी जाएगी एवं रातरी गश्ट के तौरान जिस किसी भी पुलिस कर्मी की ड्यूटी लगी थी उस पर भी कारेवाही की जाएगी स्ट्योपी की बात को सुनकर व्यापारी संग ने चक्का जाम खोला व्यापारी संग का कहना है कि अगर पुलिस प्रशासन कारेवाही नहीं करेगा तो आगे हम आंदोलन भी करेंगे और धरने पर भी बैठेंगे किराना बैपारी ने आज कॉलिज चौराय पर चक्का जाम किया है क्या है पूरा मामला यह दो दिन चोड़के किसी न किसी दुकान की चोड़ी हो रही है पुलिस को बार बार हम रिपोर्ट करते हैं लेकिन कोई हमें अभी तक कोई ऐसा क्लू यह कारवाई नहीं दिखी कि हमें यह लगे कि प्यापारी यहां सुरक्षे थे तो यहां एक बार आप हमें अपसर और प्रदान करें इसके बाद आपको आगे सिकायत नहीं मिलेगी प्यापारी संग्या अधकारी की बात से संतुष्ट है अभी कुछ समय के लिए हम उन्हें मौका दे रहे हैं कि वह उचतकारवाई करें और हमें सुरक्षा प्रदान करें इसके बाद देते आगे क्या होता है अगर कुछ सही नहीं होता तो गरम आगे और कुछ आगे की करवाई नहाराज ब्यापारियों ने आज कराना ब्यापारी ने रोड पर चक्का जाम किया है लगातार चोरी की घटना हो रही है क्या कुछ कहेंगे इस बारे में अब ही जैसे की जानकारी मिली है तो मैं यहां पर आया हूँ मैंने ब्यापारी मेंटल के अध्यक से ही बात किये और यहां के समाज से भी उनसे भी चर्चा की है मैंने उनको आस्वास किया है कि यह जोरी की घटना पर अंकुस पुलिस द्वारा लगाए जाएगा और जो चोरी आज होई है उसको जल्दी जल्दी ट्रेस करेंगे और रात में जिसकी भी डूटी रही होगी उसके अपन वचे द्वैदाने करवाई करेंगे